प्यास के बहुत ही टेस्टी मज़ेदार नास्ते की रेसिपी लेकर जो पास मिन्ट में बना के रेडी कर सकते हैं सुबे शाम की हलका फुलका भूक में उपर से क्रिस्पी अंदर से सौफ्ट देखे कितनी बड़िया बनी है इस तरह से सौस के सत खईये चाय के सत खईये खाले भी खा सकते हैं चक्नी के सत खा सकते हैं बच्चों से लेकर बड़ो तक सम मांग मांग कर खाएंगे जरूर ट्राइ करिएगा अब से लिए देर कीजबात की नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले दो प्यास को इस तरह से लंबाई साइज में काट लिया हैं, देखिए इस तरह से प्यास के लच्छे चाहिए, इस तरह से मसल के हम लच्छे को निकाल के ले लेंगे, देखिए इस तरह से चाहिए हमें प्यास, दो चमस चाबुल काटा में लाएंगे, मिक्स के ल पालमिच पॉड़र, हल्दी पॉड़र कलार के लिए अधी चमच धनिय पॉड़र, चाट मसाला, थोड़ी सी हरा धनिया, दो चमच कॉन्टूलर मिलाएंगे, अगर आपके पास नहीं है तब मैदे भी मिला सकते हैं, अभी हम नमक नहीं मिलाएंगे, क्योंकि नमक डालने से छोड़ देगा, इसी तरह से हमें प्याज को कोटिंग करके लेना है, जब हम फ्राइ करेंगे तो निकलेगी ना है, अब इसको हम साइड में रख देंगे, दो बॉड़ी लालू गिरेट करके ले लिया है, एक बारी कटिवी प्याज, एक हरी मिर्च, थोड़ी सी हरा धनिय स्वाद नुसन नमक, और इसी लाल मिच पौडर, और इसी चाड मसाला, यही मसाला मिलाएंगे, और कोई मसाला नहीं मिलाएंगे, बहुती कम मसाले में, बहुती टेश्टी बनेंगे नास्ता, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, मिक्स कर लिया है, आप थोड़े-थोड़े ले लेंगे, और छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे, देखे इसी तरह हमें बना के लेना है, देखे सब्यों सब्स बना के रेडी करेंगे हैइब इसको भी हम साइड में रख देंगेए, फिरसे एक बाउल ले लिया थिन चममोच मैयदा मिला तो पानी डल के बेटर रेडी करेंगे देखिए मिक्स कर लिया है ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाडा इसी तरह ही चाहिए हमें अब इसको साइड में रख देंगे अब प्यास के लच्छे को ले लेंगे अब हम थोरा सा नमक में लाएंगे क्योंकि चाट मसाला में कर दिया है अब साइड में रख देंगे कर देंगे पर मैरी असनी से कोटिन हो गई है देखिए कितनी बढ़िया बनी है इसी तरह सर्ण सभी को ready करके लेंगे देखिए सभी balls को बनाके ready के लिया है अब हम gas पे चलते हैं पहले से oil गरम होने के लिए रख दिया है oil भी हमारी गरम हो गई है oil को एक साथ जिदा गरम नहीं करना थोड़ा हलका गरम ही करे अब हम नाश्ता को डाल देंगे डाल दिया है एक साइट सिखने देंगे ग्यास का फिलिम हाई टू मिडियम करके एक साइट सिख गई है अब हम पलट लेंगे अलट लिया है अलट पलटके क्रिस्पी होने तक सेख लेंगे और 20-20 में इस तरह से चलाते रहेंगे दिखे कलर कितनी बड़ी आई हैं अब डेस्ता फिल्म थोड़ा सा कम कर देंगे दो-तिन मिनिट और सेक लेंगे बनाना जितना आसाने खाने में उतना ही टेश्टी है सुबेश अगर हलका फुलका खाना हो तो इस तरह की नास्ता बना सकते हैं चाय के साथ खा सकते हैं अगर अचानक मेहमन आजाए तो भी बना सकते हैं वो आपकी तारीब करेंगे बहुत ही मज़ेदार है टेश्टी है बच्चों से लेकर बड़ो तक सब मांग मांग कर खाएंगे एकड़म न्यू रेसेपी है जरूर ट्राइ करिएगा ये नास्ता हमारी सिख गई है कलर भी बड़ी आ गई है अब हम निकाल लेंगे देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ कितनी बड़ी आ बनी है सबी नास्ता को इसी तरह से रेडी करके ले लेंगे देखिए नास्ता हमारी रेडी है खाने के लिए कितनी बड़ी आ बनी है देखिए उपर से क्रिस्पी अंदर से सौप्ट है इस तरह से सौस के साथ खईए, चटनी के साथ खईए, चाय के साथ खईए, बहुत ही मज़ेदार है, टेस्टी है, उमीद करती हूँ आपके नास्ता के रेसेपी पसंद आई होगी, अगर पसंद आई तो वीडियो के एक लाइक जरूर कर दीजेगा, और सैनल पे नई हो और अगले वीडियो के मिलते हैं, बाइ